तो भाई फाइनली चार साल के लंबे गैप के बाद में shahrukhkhan की pathaanmovie रिलीज हो चुकी है और गाइस रिलीज होने के साथ ही इस फिल्म ने धमाकेदार कमाई कर दी है और भाई ऑलरेडी ये फिल्म ब्लॉकबस्टर का टैग ले चुकी है। सिर्फ पांच दिन के अंदर इस फिल्म ने पांच करोड़ की कमाई की है और जिसका डेली का ऑन एवरेज 108 करोड़ से भी ज्यादा का बैठता है। This is very humongous. अब क्या pathaan इतनी अच्छी मूवी है जो कि इतने बड़े बड़े रिकॉर्ड्स बना रही है? इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर देना। देखो भाई कोई भी मूवी बॉक्स ऑफिस पे चले या ना चले उसका बहुत सारे रीजन होते हैं। अब pathaan इतनी तगड़ी ब्लॉकबस्टर हो रही है तो भाई उसका रीजन ये नहीं कि shahrukhkhan की ये फिल्म चार साल बाद आई है। अभी आमिर खान भी चार साल बाद आया था लेकिन बॉक्स ऑफिस पे हक कर चला गया। pathaan के सक्सेस होने का सिर्फ एक रीजन नहीं है, बहुत सारे रीजन है। shahrukhkhan का स्टारडम, shahrukhkhan की पॉपुलैरिटी और चार साल से कोई भी मूवी रिलीज ना होना, इस वजह से दोस्तों shahrukhkhan के फैंस बहुत ज्यादा वेट कर रहे थे pathaanmovie का। ऊपर से shahrukhkhan की परफॉर्मेंस जिसने मूवी के अंदर चार चांद लगा दिए और गाइज इतना डेडली एक्शन देखने के बाद में तो भाई हर कोई मूवी देखने के लिए पक्का जाएगा। और प्लस पॉइंट ये भी है कि इसके अंदर हिंदुस्तान के बहुत बड़े सुपरस्टार का कैमियो रखा गया है जिसकी वजह से पब्लिक और ज्यादा भर भर के मूवी देखने जा रही है। बात करें दोस्तों अगर दीपिका की तो भाई उनके फैंस को डेफिनेटली उनकी परफॉर्मेंस पसंद आएगी और हॉटनेस तो भाई फाड़ के डाल देगी। वहीं पर आता है दोस्तों जिम का कैरेक्टर जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल दिखा गया है। जिम एंड कपिल ये बेस्ट एजेंट होते हैं रॉ के और जो कि shahrukhkhan पे बहुत ज्यादा भारी पड़ता है। अब देखो दोस्तों किसी भी मूवी के अंदर विलन का बहुत ज्यादा पावरफुल होना ये मूवी को और भी ज्यादा बड़ा कर देता है और johnabraham गाइस shahrukhkhan पे बहुत ज्यादा भारी पड़े हैं। जॉन वर्सेस srk के जितने भी एक्शन ब्लॉक्स हैं pathaan के अंदर सभी ब्लॉक्स में जिम ने बहुत बुरी तरह मारा है pathaan का, हर ब्लॉक में वो जीता है और क्लाइमैक्स में भी जिम ने pathaan को बहुत बुरी तरह मारा था, बहुत बुरी तरह से इंजर्ड कर दिया था। लेकिन गाइस ये तो हमारी मूवीज का रूल है कि विलन हमेशा हारेगा और हीरो हमेशा जीतेगा। और भाई सबसे जरूरी चीज होती है किसी भी मूवी के अंदर उसकी स्टोरी टेलिंग, उसका स्क्रीन प्ले, उसका डायरेक्शन और pathaan इन सब चीजों पे खरा उतरता है। मैंने थिएटर के अंदर तीन बार pathaanmovie देखी और तीनों की तीनों बार फुल्ली हाउसफुल पैक मूवी देखी है दोस्तों और किसी भी एक बंदे ने मुझे ये नहीं बोला कि भाई pathaan बोर कर रही है। अब pathaan की यही चीज तो इस मूवी को असली विनर बनाती है। अगर भाई कोई मूवी किसी भी ऑडियंस को बोर करेगी तो भाई उसको नेक्स्ट ऑडियंस कभी भी देखने नहीं जाएगी। और भाई जिस तरह की मूवी pathaan है, इतनी एक्शन मासी मूवी इंडिया की कभी आई भी नहीं है और गाइस ये मूवी ऑडियंस को बहुत ज्यादा मजा दे रही है। और भाई अगर कोई भी मूवी ऑडियंस को मजा देगी तो भाई वो पैसे जरूर डेफिनेटली खर्च करेगा, चाहे उस पर हजार का टिकट हो चाहे दो हजार का टिकट हो, वो जाके पब्लिक जरूर मूवी देखती है थिएटर के अंदर। अब चाहे उस फिल्म के अंदर कितने भी ऑड एक्शन सीन ही क्यों ना हो, जैसे कि जिम का हेलीकॉप्टर को पकड़ के खींचना, एनटीआर को बुलेट उठा के घुमा देना और kgf चैप्टर टू के अंदर संजय दत्त पूरी रस्सी पकड़ के एक ब्रिज रोक देता और उस पर बड़े बड़े ट्रक उतर जाते हैं। बाहुबली एक बड़े से सांड को हरा देना, एक सौ फीट बड़ी मूर्ति को रस्सी से पकड़ के खींच देना, ये सारे ऑड एक्शन सीन है। लेकिन ये सारे की सारी मूवीज ऑडियंस को फुल मजा देती है, पैसा वसूल कर देती है और ऑडियंस को कहीं भी एक मिनट के लिए भी बोर नहीं करती हैं। अब यही सारी चीजें तो हैं भाई जो कि किसी भी मूवी को एक रियल विनर बनाती है और भाई pathaan के अंदर ये सारी की सारी चीजें कूट कूट के भरी हुई है। और भाई किसी भी कैरेक्टर की परफॉर्मेंस की बात करें गाइस, तुम salmankhan के अलावा किसी भी कैरेक्टर का हमने मजाक बनता नहीं देखा है। salmankhan वो मशीन गन चलाते हुए बंदा हंस रहा है। बट गाइस बात करें हम अदर कैरेक्टर की, deepikapadukone, johnabraham एंड shahrukhkhan, भाई इन्होंने अपनी बहुत जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है। सिद्धार्थ आनंद का डायरेक्शन बहुत ही जबरदस्त है, स्क्रीन प्ले बहुत शानदार है और गाइस पूरी स्टोरी जो है ना वो ग्रिपिंग है, एक के बाद एक, एक के बाद एक सीन्स नजर आते हैं।
तो भाई अभी के लिए pathaan इन पाँच दिनों में बहुत तगड़ी विनर साबित हुई है। आगे देखते हैं दोस्तों ये कितना कलेक्शन करती है। I think मुझे ये लगता है कि भाई लाइफ टाइम में केजीएफ चैप्टर टू को बीट कर देगी।
लेकिन
लेकिन गाइस baahubali 2 510 करोड़ वो बहुत ज्यादा कलेक्शन है, उसके लिए pathaan को बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी जो कि इंपॉसिबल है।
और गाइस अगर हम
बात करें ओवरसीज कलेक्शन की तो भाई ओवरसीज में इस मूवी ने बहुत तगड़ा कलेक्शन किया, सारी की सारी इंडियन मूवीज को फाड़ के रख दिया है और भाई ये हॉलीवुड की मूवीज को भी टक्कर दे रही है।
यूएई
के अंदर इस फिल्म ने बड़ी से बड़ी मूवीज को बीट कर दिया है, चाहे वो अवतार वन हो, चाहे अवतार टू हो, चाहे टाइटैनिक हो, चाहे एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर हो, चाहे कोई भी मूवी है दोस्तों, एवेंजर्स एंड गेम के बाद में ये मूवी सेकंड स्पॉट पे खड़ी है।
लेट्स
सी दोस्तों फ्यूचर में क्या होता है आप लोग बताना कमेंट करके आप लोगों को pathaanmovie कैसी लगी और आप लोगों ने कितनी बार देखी है। गाइज मैंने तीन बार मूवी देखी है तो आप लोग समझ सकते हैं कि भाई मुझे मूवी कितनी पसंद आई है।
तो भाई अभी।
अभी के लिए सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो, चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब करो। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।